चलिए, तो आज हम लोग Fertilization से रिलेटेड CSIR के जितने PYQs हैं वो सारे हम लोग डिस्कस करेंगे, जो कि 2008 I think 8 to 2020 तक के क्वेश्चन हैं। और हमने आपके टेस्ट पेपर में ज़्यादातर सारे PYQs ही दिए थे, जिससे कि आपकी प्रैक्टिस भी हो जाए और बाद में हम लोग इसका डिस्कशन भी कर पाएँ। तो सबसे पहले पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं जो कि 2009 में आया हुआ है। यहाँ पे आप क्वेश्चन है कि the major function of cortical granules in cytoplasm of egg is to. आपको पता है, ये तो क्वेश्चन आप सभी लोगों ने सही किया होगा। तो इसमें हम ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं देंगे क्योंकि ये हमें लगता है सबने किया होगा, क्योंकि कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स का फंक्शन पूछा गया है, मेजर फंक्शन किस जगह पे होता है। तो पहले तो आपको पता होना चाहिए polyspermy में कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स का इंपॉर्टेंट रोल होता है, polyspermy को ब्लॉक करने के लिए होता है। और polyspermy में हमने आपको क्या बताया था, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स ग्रीन कलर के दिख रहे हैं, और ये कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स जैसे ही फर्स्ट स्पर्म फर्टिलाइज करता है तो वैसे ही ये कॉर्टिकल ग्रेन्यूल रिएक्शन होती है। और किसकी वजह से होती है, कैल्शियम के मीन्स कैल्शियम इनिशिएटर होता है कॉर्टिकल ग्रेन्यूल रिएक्शन के लिए। और फिर ये कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स के अंदर कुछ कंपोनेंट भरे होते हैं, वो रिलीज हो जाते हैं और इस तरीके से ये पूरा एक अलग सा स्ट्रक्चर बनता है जिसको हाइलिन बोलते हैं। इस कॉर्टिकल ग्रेन्यूल रिएक्शन में हमने क्या क्या बताया था कि म्यूकोपॉलीसेकेराइड रिलीज होते हैं जो कि ऑस्मोटिक पोटेंशियल को यहाँ बढ़ा देते हैं, जिसकी वजह से वाटर अंदर आ जाता है। फिर इसके बाद क्या बताया था कि इसमें पेरोक्सीडेज होते हैं जो कि इस लेयर को हार्ड कर देते हैं, जो हाइलिन स्ट्रक्चर बन जाता है। तो और इसके साथ साथ हमने बताया था कि कुछ प्रोटीएज होते हैं जो कि प्रोटीन मेम्ब्रेन प्रोटीन को क्लीव कर देते हैं, और इस तरह से एक ये स्ट्रक्चर बनता है जो कि स्पर्म को रिपेल करता है। तो जब ये चीज़ हो जाती है तो ये परमानेंटली होती है, तो कॉर्टिक मीन्स की polyspermy परमानेंटली रुक जाती है, अब polyspermy नहीं हो सकती है। तो cortical granule exocytosis is a permanent, और इसको हम लोग slow block to polyspermy भी कहते हैं। और स्लो ब्लॉक का मतलब अगर आप दूसरे सेंस में देखें तो क्या हो जाएगा, लेट ब्लॉक टू polyspermy. तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, जैसे कि दिया है early block to polyspermy, late block to polyspermy, along meiosis to complete, helping in reorganization of sperm। तो आप यहाँ पे क्या लगा सकते हैं कि लेट ब्लॉक टू polyspermy. तो इसमें हम आप लोगों ने ज़्यादातर लोगों ने ये क्वेश्चन सही किया है, तो इसलिए हम इसमें ज़्यादा आपसे कुछ पूछेंगे नहीं। इसके बाद next question, Which statement is correct for capacitation? तो आप कैपेसाइटेशन के लिए ये हमने ऑलरेडी क्वेश्चन डिस्कस किया है। Is the maturation of mammalian spermatozoa after entering into oviduct of female. Female reproductive tract में स्पर्म अंदर जाता है रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में और इसके बाद उसको एक्टिव किया जाता है या मैच्योर किया जाता है। मैच्योर का मतलब कि वो फर्टाइल, वो उसके पास कैपेबिलिटी आ जाए फर्टिलाइजेशन करने की, क्योंकि स्पर्मेटोजेनेसिस के बाद जो स्पर्म बनते हैं वो भले ही उनका पूरा स्ट्रक्चर होता है, सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन वो फर्टाइल मतलब किसी भी ओवा को के साथ फर्टिलाइजेशन नहीं कर सकते क्योंकि वो मैच्योर नहीं हुए होते हैं, फंक्शनली मैच्योर नहीं होते हैं। और किसी भी स्पर्म का फंक्शनली मैच्योर क्या फंक्शन होता है कि वो फर्टिलाइजेशन कर पाए। तो फिर इसके बाद हमारा यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन ही वैसे सही हो जाएगा। Meiotic division in egg after penetration of sperm. Meiotic division sperm की बात कर रहे हैं तो वैसे भी जब हमने स्पर्मेटोजेनेसिस पढ़ा था तो वहां पे ये स्पर्म का फंक्शन नहीं है, ये तो एग आफ्टर फर्टिलाइजेशन करता है। Maturation of egg in oviduct after fertilization, यहाँ पे एग का फर्टिलाइजेशन बोल रहा है। Maturation of spermatozoa in male body, तो ये आपको पता है कि मेल बॉडी में तो ये होता ही नहीं है, मतलब मैच्योर स्पर्म। तो इस तरह से जैसे कि हमने आपको कैपेसाइटेशन के बारे में भी बताया था कि क्या क्या चीज़ें मतलब मीन्स की एक्टिवेशन किया जाता है स्पर्म का फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में, और उनमें ये मेन 5 इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जो कैपेसाइटेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते थे। रिमूवल ऑफ कोलेस्ट्रॉल, प्रोटीन या कार्बोहाइड्रेट की अनमास्किंग, फिर इसके बाद पोटेशियम आयन का बाहर निकलना स्पर्म से, जिसकी वजह से क्या होता था, कैल्शियम आयन अंदर आता था, प्रोटीन का फॉस्फोरिलेशन होना, और ये सारी चीज़ें स्पर्म को प्रिपेयर करती थी फर्टिलाइजेशन कराने के लिए। तो हमारा जो क्वेश्चन नंबर 2 था उसका आंसर फर्स्ट होगा और ये आप लोगों ने, सभी लोगों ने सही किया है। इसके बाद फिर नेक्स्ट जाते हैं, which of the following is a species specific protein in sea urchin which play important role in recognition during the acrosomal reaction. ठीक है, तो आपको सिंपल आपको ये स्ट्रक्चर याद आ गया होगा जब आपने ये क्वेश्चन देखा होगा। तो इसमें क्या है कि एक्रोसोम रिएक्शन में क्या होता है, बिंडिंग का एक्सपोजर होता है, तो इसके अकॉर्डिंग हमारा यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, बिंडिंग, क्योंकि ये पूछ रहा है कि स्पीसीज स्पेसिफिक प्रोटीन रिकॉग्निशन, मतलब जब स्पीसीज स्पेसिफिक प्रोटीन कौन सी है, तो आपको पता है कि एग के पास क्या होता है, एग के पास होता है EBR1 receptor, और जो स्पर्म होता है उसके पास क्या होता है, बिंडिंग होता है, और दोनों क्या करते हैं, एक दूसरे को रिकॉग्नाइज करते हैं। और सॉरी बिंडिंग ये आई नहीं, जी नहीं होगा, तो ये दोनों रिकॉग्नाइज करते हैं और रिकॉग्नाइज करके एक्रोसोमल रिएक्शन के थ्रू बिंडिंग का एक्सपोजर होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है स्पीसीज स्पेसिफिक रिकॉग्निशन के लिए, EBR1 receptor और बिंडिंग। तो एक्रोसोम रिएक्शन के थ्रू स्पर्म से क्या एक्सपोज होता है, बिंडिंग होता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं, ये भी कैपेसाइटेशन से रिलेटेड है। Capacitation of sperm in human, आपने ये भी कर लिया होगा कहाँ होता है, तो आपको पता है कैपेसाइटेशन फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में होता है। तो जैसे यहाँ पे लिखा है अकर ड्यूरिंग कॉपुलेशन, मीन्स की मेटिंग के ड्यूरेशन में थ्रू होता है। Occur after acrosome reaction, acrosome reaction हो जाएगी इसके बाद स्पर्म को एक्टिव किया जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। स्पर्म एक्रोसोम रिएक्शन से पहले ही क्या हो जाएगा, एक्टिवेशन हो जाएगा। Take place in oviduct, oviduct इसलिए कहाँ पे होता है, ओविडक्ट में होता है। Take place in epididymis, epididymis क्या है, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, ठीक है। तो अगर मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है टेस्टिस का, तो वैसे भी आप देखेंगे कि एपिडिडाइमिस में स्पर्म कलेक्ट होकर रिलीज किए जाते हैं, तो स्पर्म जब मेल बॉडी में होते हैं तो वो वैसे भी कैपेसाइटेड नहीं होते हैं, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, third, take place in the oviduct, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी आप लोगों ने, ज़्यादातर लोगों ने सही किया है। Fertilization in sea urchin egg involve calcium ion release from ER for cortical granule activation. The major molecule responsible for releasing calcium from intracellular storage. अब आपको ये क्वेश्चन देखते ही आपको ये वाला डायग्राम याद आ जाना चाहिए था। इस डायग्राम में क्या था कि इंट्रासेलुलर कैल्शियम सेल के अंदर, मीन्स कि ये जो एग सेल है की बात हो रही है, तो ये जो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है एग के अंदर और ये एग मेम्ब्रेन है। फिर यहाँ पे क्या होता है कि हमने आपको बताया था कि EBR1 receptor है, EBR1 receptor जैसे ही स्पर्म के बिंडिंग से बाइंड करता है तो यहाँ पे फॉस्फोलाइपेज सी एक्टिवेट होता है, वो क्लीव करता है PIP2 को, दो कंपोनेंट बनते हैं। दो कंपोनेंट कौन कौन से, एक बनता है IP3 और दूसरा बनता है DAG। IP3 ER में जाके यहाँ पे IP gated channel को, कैल्शियम आयन चैनल को खोल देता है और कैल्शियम आयन निकल आते हैं बाहर। और इसके बाद फिर क्या होता है कि यहाँ पे सोडियम आयन अंदर आ जाते हैं और इसकी वजह से क्या होता है कि यहाँ पे अल्कलाइन कंडीशन हो जाती है और high concentration of calcium in cytoplasm favours the cortical granule exocytosis, और इस तरीके से कॉर्टिकल ग्रेन्यूल एक्सोसाइटोसिस हो जाता है, रिएक्शन हो जाती है। तो क्वेश्चन क्या पूछा गया इसमें, यही पूछा गया है कि कैल्शियम रिलीजेज इंट्रासेलुलर मतलब स्टोर से रिलीज होता है तो वो किसकी वजह से रिलीज होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कौन रिलीज कराता है, यहाँ पे ये आप देख सकते हैं इनोसिटॉल 1,4,5 ट्राइफॉस्फेट। तो ये सब एकदम अगर आपने ये सारे जितने भी क्वेश्चन अभी तक डिस्कस करें सारे 2 मार्क्स में आए हुए हैं, ठीक। तो इसका ऑप्शन हमारा 3 हो जाएगा। इसके बाद फिर हम लोग नेक्स्ट बढ़ते हैं।
Membrane bound Golgi derived structure containing proteolytic enzyme in sperm of sea urchin are called. तो देखिए ये भी आपको जब हमने आपको स्पर्म का डेवलपमेंट बता रहे थे, स्पर्मेटोजेनेसिस में जब क्या हो रहा था कि स्पर्मेटिड बन गया था, इसके बाद स्पर्मेटिड से जब स्पर्म की फॉर्मेशन होती है तो वहाँ पे स्पर्मेटिड क्या होती है, नॉन फ्लैजिलेटेड और एक राउंड शेप्ड अनमोटाइल सेल होती है, और स्पर्म कैसा होता है, मोटाइल होता है, फ्लैजिलेटेड होता है और ओवल शेप्ड होता है। तो उस स्ट्रक्चर में चेंज होने के लिए उसमें कुछ चेंजेस होते हैं जिसको स्पर्मियोजेनेसिस बोलते हैं। उस स्पर्मियोजेनेसिस के प्रोसेस में हमने बताया था कि गोल्जी बॉडी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। गोल्जी बॉडी का जो गोल्जी बिगर होता है वो बनाता है एक्रोसोम, और एक्रोसोम में होता है लाइसिन, ठीक है, लाइसिन या एक्रोजिन, और small Golgi body as a remnant उसको खत्म कर दिया जाता है। तो इसलिए एक्रोसोम का जो ओरिजिन है वो कहाँ से हुआ, एक्रोसोम का ओरिजिन हुआ गोल्जी बॉडी से। तो इसलिए हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, बस इसमें यही पूछा गया है कि भाई जो प्रोटियोलिटिक एंजाइम्स जिसमें होते हैं उस वो मतलब गोल्जी बॉडी से डिराइव किया जाता है वो क्या होता है, तो उसमें क्या हो जाएगा, एक्रोसोम वेसिकल्स, ठीक है। इसके बाद आते हैं, ठीक है, ये क्वेश्चन कितने लोगों ने किया था, कितने लोगों ने किया था ये क्वेश्चन? देखिए हम लोग क्वेश्चन को पहले रीड कर लेते हैं। Polyspermy result when two or more sperm fertilize an egg. It is usually lethal since it result in blastomeres with two different numbers and type of chromosome. Many species therefore have to block to polyspermy. Two block to polyspermy होता है, fast block and slow block. In case of sea urchin, आपको इसमें से कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं और उन स्टेटमेंट में से आपको बताना है कि ट्रू क्या है, ठीक है, सही स्टेटमेंट आपको बताने हैं। और जब भी आप क्वेश्चन पढ़ा करिए, क्वेश्चन को देख लीजिए, कभी कभी नॉट लगा होगा और आप उसमें नॉट नहीं लगा उस अकॉर्डिंग ऑप्ट कराएंगे, तो क्वेश्चन को not, not occur, occur, ये सब जो वर्ड्स हैं इनको बहुत ध्यान से देखा करिए। कहाँ पे मतलब कभी कभी पूरा क्वेश्चन सही होता है और उसमें एक नॉट लगने से पूरा क्वेश्चन का आंसर चेंज हो जाता है। तो आपको बस यही चीज़ें मतलब क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना भी है। अब इसके बाद हम लोग, तो ये आपने क्वेश्चन पढ़ लिया, अब स्टेटमेंट देखिए। The fast block is immediate and causes the egg membrane resting potential to rise, does not allow sperm fuse with egg and is mediated by the influx of sodium ion। ठीक है, ये बताइए, ये तो ऑप्शन सही लग रहा है कि नहीं लग रहा है, आप लोग जल्दी से बताएं।
सही लग रहा है, ठीक है, आप लोगों ने बताया सही लग रहा है। तो फास्ट ब्लॉक is immediate, बहुत मतलब इमीडिएट रिस्पॉन्स होता है, ट्रांजिएंट ब्लॉक होता है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख लीजिए क्या है, ये क्या है, fast block to polyspermy का है, तो ये ट्रांजिएंट ब्लॉक है। और इस ब्लॉक में क्या होता है कि जब जैसे मान लीजिए यहाँ पे स्पर्म ऐड किया गया, स्पर्म ऐड जैसे ही किया गया तो जो एग के अंदर स्पर्म जैसे ही एंट्री करती है तो उसके साथ साथ सोडियम आयन अंदर एंटर करते हैं और एग के membrane potential, resting membrane condition होती कितनी, -70 होती है, और -70 के बाद वो कहाँ तक पहुंचता है, +20 तक, ठीक है, +20 मिली वोल्ट। जब सोडियम आयन इतना कॉन्सेंट्रेशन अंदर चला जाता है कि जो एग मेम्ब्रेन है उसके अंदर का कितना अमाउंट हो जाए, मतलब वोल्ट मिली वोल्ट हो जाए, +20 मिली वोल्ट। तो वैसे ही क्या होता है कि मेम्ब्रेन जो रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल थी जिसको पोलराइज मेम्ब्रेन कहते हैं वो डीपोलराइज हो जाती है और इस तरह से क्या होता है, slow block fast block to polyspermy शुरू हो जाती है और ये विद इन 1 to 3 second में ही फर्टिलाइजेशन के शुरू हो जाती है और 1 मिनट तक रहती है, ठीक है। तो पहला वाला statement influx of sodium ion कह रहा है, ठीक, तो ये है तो हमारा क्या हो गया कि ये सही हो गया पहला वाला स्टेटमेंट, ठीक। दूसरा क्या है, दूसरे में the fast block is immediate and cause egg membrane resting potential to rise which does not allow the sperm to fuse with egg and immediate by an efflux of sodium ion. तो पहली बात तो ये इफ्लक्स लिखा है तो ये हमारा वैसे भी क्या हो गया, रॉन्ग हो गया, ठीक है, इन्फ्लक्स होता है सोडियम आयन का। इसके बाद नेक्स्ट, the slow block और cortical granule reaction is mediated by calcium ion. ये तो हमने आपको अच्छे से बताया था कि इनिशिएटर कौन होता है, कैल्शियम आयन होता है कॉर्टिकल ग्रेन्यूल रिएक्शन का। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ये वाला ऑप्शन अभी तक सही आया और ये आया। इसके बाद इसको भी देख लेते हैं, the slow block और cortical granule reaction is mediated by potassium ion. Cortical granule reaction कहीं पोटेशियम आयन से आपने देखा था? नहीं। वो जब स्पर्म का कैपेसाइटेशन हो रहा था वहां पे पोटेशियम आयन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल था कि पोटेशियम आयन बाहर जाता। यहाँ तो जब हम लोग स्लो ब्लॉक और फास्ट ब्लॉक पढ़ रहे थे तो वहां पे तो हमने पोटेशियम आयन का कोई रोल देखा ही नहीं है। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए और सी, ठीक है, ए एंड सी हो जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन हमारा सही है और ये सी ऑप्शन सही है स्टेटमेंट। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं, Capacitation of mammalian sperm allow them to activated within the uterus and facilitate fertilization. The following statement were made regarding event occurring during capacitation. ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पे सिंपल सा पूछा गया क्या क्या चीज़ें हैं, तो हमने आपको पहले ही बताया था। ये कुछ पॉइंट्स हैं जो कि कैपेसाइटेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। रिमूवल ऑफ कोलेस्ट्रॉल या प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट की अनमास्किंग। फिर क्या हो रहा है कि यहाँ पे हमने जैसे भी बताया पोटेशियम आयन का बाहर जैसे ही जाता है तो क्या होता है कि जो स्पर्म है वो कैपेसाइटेशन उसका हो जाता है फॉस्फोराइलेशन के थ्रू। कुछ प्रोटीन्स होते हैं टायरोसिन प्रोटीन, उनका फॉस्फोराइलेशन हो जाता है। तो ये चार पॉइंट आपके दिमाग में बिल्कुल रहने चाहिए कि कैसे कैसे कोई भी स्पर्म कैपेसाइटेड होता है। तो अब इसके बाद यहाँ पे क्या है, रिमूवल ऑफ कोलेस्ट्रॉल, ठीक है, ये तो है ही सही। इसके बाद removal of non covalent bound क्या हो रहा है, ग्लाइकोप्रोटीन, ठीक है। तो ग्लाइकोप्रोटीन जैसे कि हमने बताया था कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन का क्या होना है, अनमास्किंग होनी है, तो ये भी सही है। Removal and expression of fibronectin, हमने फाइब्रोनेक्टिन क्या बताया था कि जैसे जो वेजाइनल फ्लूइड है वहां पे फाइब्रोनेक्टिन अगर पाया जा रहा है तो उसका एक्सप्रेशन इंक्रीज हो जाता है, और उसकी वजह से क्या होता है कि स्पर्म कैपेसाइटेड होता है, ठीक। इसके बाद decrease permeability of calcium ion, calcium ion की परमिबिलिटी डिक्रीज हो जाए। तो देखिए ये तो यहाँ पे जब हम लोग कैपेसाइटेशन पढ़ रहे थे तो वहाँ पे हमने पूरा आपको मैकेनिज्म बताया था, जब पोटेशियम आयन बाहर जाता है तो कैल्शियम आयन का क्या होता है, परमिबिलिटी इंक्रीज हो जाती है, और यहाँ पे लिखा है डिक्रीज। तो कैपेसाइटेशन का प्रोसेस अगर आपको पता है, जैसे फाइब्रोनेक्टिन के बारे में नहीं भी पता है तो भी आप इसको कर सकते थे। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, A B and सी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, in an experiment sperm remove from epididymis of a male mouse was added in a disc containing appropriate media and oocyte. No fertilization was seen. However, when sperm from epididymis were directly placed in uterus of an ovulated female, she became pregnant. These observations suggest that, मतलब एक क्या किया गया कि एक डिस्क लिया गया, ठीक है, पेट्री डिस्क लिया गया, पेट्री डिस्क में क्या किया गया, एपिडिडाइमिस से स्पर्म को लाया गया और ओव्यूलेटेड स्पर्म जो एग है उसको फ्यूज कराया गया, सारा मीडिया प्रोवाइड किया गया, और इसके बाद क्या देखा गया कि नो फ्यूजन, कोई फ्यूजन नहीं हुआ, ठीक है, कोई फ्यूजन नहीं हुआ। लेकिन अब इस स्पर्म को एपिडिडाइमिस से डायरेक्टली क्या किया गया, यूट्रस में प्लेस किया गया, और यूट्रस में प्लेस किया गया तो वो जो भी मतलब फीमेल थी वो प्रेग्नेंट हो गई, ठीक है। तो ऐसे केस में क्या होता है, तो बस वही आपको याद करना है कि एपिडिडाइमिस में जब स्पर्म होते हैं तो कैपेसाइटेड नहीं होते हैं। जब वो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में जाते हैं, वेजाइनल फ्लूइड में कुछ ऐसे कंपोनेंट होते हैं जो कि क्या करते हैं, स्पर्म को कैपेसाइटेड करते हैं और फिर फ्यूजन हो जाता है, तभी स्पर्म फर्टाइल बन पाता है। The sperm need to travel some distance, स्पर्म को कुछ डिस्टेंस तक ट्रेवल करना पड़ता है फर्टिलाइजिंग एबिलिटी को अटेन करने के लिए, तो ये तो कोई बात हुई नहीं। The oocyte secrete some biochemicals और factors which help to sperm fertilize, तो oocyte release करता है तो ये भी नहीं है। The hormone in body help sperm to attain fertilizing ability. Body के हार्मोन, मतलब कि कहने का मतलब इनका ये है कि फीमेल की जो बॉडी है वो कुछ ऐसे हार्मोन रिलीज करती है जिससे कि स्पर्म फर्टिलाइजिंग एबिलिटी को अटेन करती है, तो ये भी नहीं है, ठीक है। The content of female reproductive tract interact with sperm and activate for sperm fertilization, तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, फोर्थ। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये वाला क्वेश्चन बताइए इसमें क्या सही होगा, आप लोग बताएं। इसमें ए, अच्छा, और लोग? लालिमा आप फर्स्ट बोल रहे हैं, ठीक है, सभी लोग वन बोल रहे हैं, तो हम लोग एक बार देख लेते, मतलब आप सभी लोगों ने को इसका कॉन्सेप्ट क्लियर है, ठीक है। In case of sea urchin which of the following is a correct sequence of event taking place during the interaction of sperm and egg. जब हम आपसे क्लास ले रहे तो बार बार बोल रहे थे कि आपको मैट्रिक्स और extra cellular coat, extra cellular matrix को बहुत अच्छे से ध्यान में रखना। अब यहाँ पे पूछा गया है sea urchin के फर्टिलाइजेशन के रिगार्डिंग, तो अब यहाँ पे बेसिकली अगर आप इसका ऑप्शन देखें तो अगर sea urchin के फर्टिलाइजेशन की हम लोग बात करें तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि सबसे पहले ये कौन सा जेली कोट होता है और जेली कोट में ही एक्रोसोम रिएक्शन शुरू हो जाती है, मीन्स sea urchin के केस में, जबकि ह्यूमन या फिर जो मैमेलियन होता उसके केस में जो कोरोना रेडिएटा होती है, जेली कोट के लिए क्यूमुलस लेयर या कोरोना रेडिएटा, वहां पे एक्रोसोम रिएक्शन नहीं शुरू होती है। एक्रोसोम रिएक्शन कहाँ शुरू होती है? एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स। और मैमल के केस में एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स क्या होता है? zona pellucida, और इनवर्टिब्रेट के केस में क्या होता है? विटलाइन मेम्ब्रेन। तो यहाँ पे आपको क्या समझना है कि जो sea urchin का मीन्स ये होता है एक्रोसोम रिएक्शन, वो कहाँ होती है? जेली कोट में, और बिंडिंग का जब एक्सपोजर हो जाता है तो विटलाइन मेम्ब्रेन से ये बाइंड करके फिर यहाँ पे फ्यूजन होता है। तो बस यहाँ पे यही चीज दिया हुआ था, the chemo attraction of sperm to the egg by soluble molecule secreted by egg, मतलब कि कीमो अट्रैक्शन क्या, रिसेक्ट है ना, रिसेक्ट के थ्रू क्या होता है, स्पर्म अट्रैक्ट होता है और अट्रैक्ट होने के बाद फिर क्या होता है कि वो पहुंचता है एग के पास। तो वो रिसेक्ट कौन रिलीज करता है? रिसेक्ट प्रोटीन रिलीज करता है ये एग, ठीक है। रिसेक्ट कौन रिलीज करता है? एग रिलीज करता है, जो कि कीमो अट्रैक्टेंट की तरह काम करता है। तो पहला स्टेप तो ये हो गया, exocytosis of sperm acrosomal vesicle to release its enzyme.
क्या हो जाएगा, एक्सोसाइटोसिस होगा एक्रोसोमल रिएक्शन का। Binding of sperm to extracellular matrix, अब यहाँ पे एक्सोसाइटोसिस कहाँ हो गई थी, जेली कोट में ही हो गई थी। फिर कह रहा है कि binding of sperm to the extracellular matrix of egg, ये क्या हो गया, एक्स्ट्रासेलुलर मैट्रिक्स क्या हो, विटलाइन मेम्ब्रेन से एग बाइंड करता है। Passage of sperm through extracellular matrix, passage बनता है extracellular matrix means vitelline membrane से एग मेम्ब्रेन को होते हुए एक पैसेज बन जाता है और एग और स्पर्म के प्रोन्यूक्लियाई मेम्ब्रेन फ्यूज करके क्या होता है, प्रोन्यूक्लियाई का मतलब फर्टिलाइजेशन हो जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से ये हमारा इसमें ऑप्शन हमारा फर्स्ट ही सही होगा। ठीक, बाकी यहाँ पे आप और एलिमिनेट कर सकते हैं, chemo attraction of sperm to egg by soluble molecule, पहला तो सही है। Binding of sperm to extracellular matrix of the egg, exocytosis, अब देखिए यहाँ पे लिखा है एक्सोसाइटोसिस ऑफ एक्रोसोम रिएक्शन। अगर ये केस कहाँ सही हो सकता था, ये केस सही हो सकता था किसके केस में, मैमल्स के केस में। अगर मैमल्स का केस ऑप्शन होता तो ये वाला हमारा ऑप्शन सही होता, लेकिन क्योंकि sea urchin का पूछा गया तो यहाँ पे मैमल्स के केस में एक्स्ट्रासेलुलर मैट्रिक्स मतलब कि zona pellucida से बाइंड करने के बाद फिर एक्रोसोम रिएक्शन शुरू होती है और फिर इसके बाद पैसेज बनता है, तो ये मैमल्स के केस में सेकंड ऑप्शन सही होता, लेकिन sea urchin पूछा गया तो फर्स्ट सही होगा। फिर बाकी आप थर्ड में है chemo attraction of sperm egg soluble molecule, first तो वही binding of sperm extracellular matrix of the egg, फिर पैसेज बन गया तो ये भी नहीं होगा। Chemo attraction of sperm to egg by soluble molecule, passage पहले ही पैसेज बन जाएगा, पहले तो एक्रोसोम रिएक्शन होगी फिर फ्यूजन होगा तब पैसेज बनेगा, तो ये भी नहीं होगा, तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कितने लोगों को समझ में आया था, जल्दी से आंसर दीजिए। नहीं समझ में आया? नहीं आया, अच्छा ठीक है, अब हम लोग इसको पढ़ते हैं। देखिए ये क्वेश्चन, ये भी बात है कि जब आप पूरा डेवलपमेंट थोड़ा सा और आगे पढ़ लेंगे तो और अच्छे से इस तरह के क्वेश्चन को समझ पाएंगे, लेकिन चलिए हम आपको समझाते हैं। The human chorionic gonadotropin, आप लोगों ने एक HCG hormone सुना होगा जो कि प्रेगनेंसी स्ट्रिप में इसी हार्मोन को यूज़ करके क्या देखा जाता है, तभी इतना जो प्रेगनेंसी स्ट्रिप्स होती है वो इतनी कंफर्मेटरी क्यों होती, क्योंकि उनमें HCG का देखा जाता है, इसी के बेसिस पर ये पता किया जाता है कि मतलब प्रेगनेंसी है या नहीं है। ठीक, तो अभी ये इतना कंफर्मेटरी क्यों होता है ये हम अभी बता रहे हैं। तो human chorionic gonadotropic HCG is known to facilitate attachment of blastocyst to uterus. ठीक है, मतलब एक ऐसा हार्मोन जो कि क्या करता है, फैसिलिटेट करता है ब्लास्टोसिस्ट को यूट्रस से, समझ गए। मतलब एक हार्मोन है HCG जो कि ब्लास्टोसिस्ट, ब्लास्टोसिस्ट क्या होता है, डेवलपमेंट ऑफ, मतलब जब जाइगोट का डेवलपमेंट होता है, कुछ सेल स्ट्रक्चर बन गया, उसको ब्लास्टोसिस्ट कहते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये फेलोपियन ट्यूब है, ये मान लीजिए सपोज ये क्या है, ये ओवरी है, ओवरी से सेकेंडरी oocyte release होता है फेलोपियन ट्यूब में, फिर स्पर्म वेजाइना से कहाँ पहुँचता है, फेलोपियन ट्यूब में के इस्थमस यहाँ पे पहुँचता है, और यहाँ पे होता है फर्टिलाइजेशन फेलोपियन ट्यूब में। फिर इसके बाद इसका क्या होता है, डिवीजन होना शुरू होता है, तो 2 सेल स्टेज, फिर मतलब क्लीवेज होता है, यहाँ पे देखिए 2 सेल स्टेज बना, 4 सेल, 8 सेल, ऐसे ऐसे करते करते 6 to 7 या मतलब वेरिएशन थोड़ा बहुत चलता है, और यहाँ पे एक बनता है ब्लास्टोसिस्ट, कुछ सेल मतलब अर्ली ब्लास्टोसिस्ट बनता है। और लेट ब्लास्टोसिस्ट क्या होता है कि, और ब्लास्टोसिस्ट में क्या हो जाता है, ब्लास्टोसिस्ट में दो चीजें होती हैं, एक आउटर मेम्ब्रेन मतलब आउटर लेयर सेल की बन जाती है और एक इनर, तो उसको बोलते हैं इनर सेल मास, ठीक है, और जो आउटर होती है उसको बोलते हैं ट्रोफोब्लास्ट। समझ में आ गया कि जब डिवीजन हो रहा है, जाइगोट बन गया, ये जाइगोट बना, जाइगोट बनने के बाद 2 सेल स्टेज, 4 सेल स्टेज, ऐसे स्टेजेस बढ़ती जा रही है, सारा फेलोपियन ट्यूब में हो रहा है। 6 to 7 days के अंदर इम्प्लांट किया जाता है। देखिए जैसे यहाँ पे ये क्या, ये यूट्रस का वॉल है, यहाँ पे ये इसको इम्प्लांट किया जाता है, किसको, ब्लास्टोसिस्ट को। ब्लास्टोसिस्ट क्या होता है, डेवलपमेंट करते करते ये सेल का डिवीजन होते होते ऐसा बनता है कि एक इनर सेल मास बन जाता है और एक ट्रोफोब्लास्ट बनता है, मतलब कवरिंग बन जाती है एक सेल की और एक यहाँ पे सेल्स का मास बन जाता है, तो इसको बोला जाता है ब्लास्टोसिस्ट। और यही ब्लास्टोसिस्ट आगे चल के इम्प्लांट होता है यूट्रस में, ठीक। तो ये होता है ब्लास्टोसिस्ट। अब क्वेश्चन में क्या पूछा गया, सॉरी क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि एक HGC है जो कि फैसिलिटेट करता है ब्लास्टोसिस्ट को यूट्रस में, तो ब्लास्टोसिस्ट का जो अटैचमेंट, जो इम्प्लांट हो रहा है यूट्रस में, वो कौन फैसिलिटेट करता है, HCG। In women with maturation in HCG gene. अब एक वुमेन है जिसमें HCG को क्या कर दिया गया, म्यूटेट कर दिया गया, ठीक है, was sorry gene biologically inactive HCG was form. जब भाई इसका म्यूटेशन कर देंगे तो उस वुमेन में HCG क्या हो जाएगा, इनएक्टिव बनेगा। बट इम्प्लांटेशन अकर, लेकिन क्या देखा गया कि इम्प्लांटेशन हो रहा है। When HCG was immune neutralize in uterus of normal women implantation failed.
This suggest that implantation in human. आप देखिए HCG एक हार्मोन है, ठीक है, ये हार्मोन यूट्रस में जो ये इम्प्लांटेशन हो रहा है इसको फेवर करता है HCG। ये क्या करता है, ये फेवर करता है कि जो ब्लास्टोसिस्ट बना है वो यूट्रस में इम्प्लांट हो जाए। फिर क्या किया गया, एक वुमेन है, उस फीमेल में क्या किया गया कि उस फीमेल में HCG hormone को क्या किया गया, म्यूटेट कर दिया गया। ये म्यूटेट हो गया तो HCG तो बनेगा नहीं। अब इस अकॉर्डिंग अगर सोचें हम लोग तो भाई HCG जब बनेगा नहीं तो इम्प्लांटेशन नहीं होना चाहिए। लेकिन क्या देखा गया कि उस वुमेन में प्रेगनेंसी हो गई, मतलब इम्प्लांटेशन हो गया, ठीक है, इम्प्लांटेशन फेल नहीं हुआ, हो गया, ठीक है। लेकिन दूसरा केस क्या किया गया कि उसके जीन को म्यूटेट नहीं किया गया। दूसरे केस में क्या किया गया कि इम्यूनो न्यूट्रलाइज, मतलब कि किसी भी तरीके से यूट्रस में इम्यूनो न्यूट्रलाइज, मतलब कि जो HCG है उसको न्यूट्रलाइज कर दिया गया, और तब देखा गया कि इम्प्लांटेशन फेल हो गया। तो इससे क्या कंक्लूजन निकलता है, बस यही आपको बताना है। अब बताइए, अब आप लोग को ये क्वेश्चन समझ में आया? पहले तो बताइए क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं आया? हाँ, जो इनर सेल मास होता है वो एम्ब्रियो बनाता है, आउटर सेल मास जैसे कि जो ट्रोफोब्लास्ट होता है, जैसे प्लेसेंटा है, ये सारे स्ट्रक्चर में उसका इन्वॉल्वमेंट होता है, ठीक है। क्वेश्चन क्लियर हो गया, ठीक। क्वेश्चन में ये है कि HCG एक हार्मोन है जो कि ब्लास्टोसिस्ट को यूट्रस में इम्प्लांट करने के लिए हेल्प करता है। दो कंडीशन ली गई, एक कंडीशन में वुमेन को HCG से म्यूटेट करा दिया गया, उसका जीन म्यूटेट करा दिया गया, तो HCG inactive बन रहा है, मतलब फंक्शनल नहीं है। दूसरे केस में वुमेन को क्या किया गया है, इम्यूनो न्यूट्रलाइज कर दिया गया उसका HCG, तो वैसे केस में वो इम्प्लांट मतलब नहीं कर पा रही है, लेकिन मतलब कि उसमें इम्प्लांटेशन फेल हो गया, लेकिन जिसमें म्यूटेट था उसमें फेल नहीं हुआ। तो इससे बिल्कुल आपको अब इसमें से चार ऑप्शन है, अब इसमें से आपको एज्यूम करना है कि भाई क्या सही हो सकता है। Biologically active circulating HCG is not required. अब ये कह रहे हैं कि मतलब भाई अगर वुमेन क्या है कि जैसे बोल रहे हैं कि भाई इम्प्लांटेशन के लिए HCG की रिक्वायरमेंट ही नहीं है, तो ये तो है नहीं, ये तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि यहाँ पहली ही लाइन में लिख दिया गया कि HCG known to facilitate attachment of blastocyst to uterus, मतलब ये है, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा कि इन्होंने बोल दिया कि biologically active circulating HCG is not required for implantation, तो ये ऑप्शन तो सही होगा नहीं। Blastocyst can produce the required HCG which help locally in uterine attachment. अब दूसरा केस ये कह रहा है कि ब्लास्टोसिस्ट इटसेल्फ, ब्लास्टोसिस्ट क्या है? ब्लास्टोसिस्ट एक तरीके का एम्ब्रियो है, एम्ब्रियो खुद HCG बना रहा है और फिर वो अपना यूट्राइन अटैचमेंट करवा रहा है। और तीसरे में बोल रहा है trophoblastic cell do not require HCG for invasion of uterus. अब ट्रोफोब्लास्टिक सेल्स आगे चल के प्लेसेंटा बनाएंगी और उनको रिक्वायरमेंट ही नहीं HCG की, तो ये तो ऑप्शन होगा नहीं, क्योंकि पहली लाइन में इन्होंने कह दिया कि भाई बहुत इंपॉर्टेंट है HCG attachment के लिए ब्लास्टोसिस्ट और यूट्रस के लिए। Extra embryonic tissues is not responsible for attachment of embryo to uterus. Extra embryonic tissue तो जरूरत होती ही है। और फिर करें यहाँ पे HCG का, इस सेंटेंस में HCG का कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं दिया हुआ है। अब इसके बाद अब जो ऑप्शन हमारा सेकंड है, अब ध्यान से सुनिए, blastocyst can produce required HCG which help locally in uterine attachment. अब क्या होता है कि जब वुमेन को हमने क्या कर दिया था, म्यूटेट कर दिया था, म्यूटेट कर दिया, फिर भी उसमें क्या हो रहा था, इम्प्लांटेशन हो जा रहा था, है ना। When SC, ये यहाँ पे आप जैसे in women with mutation in HCG gene, female के में HCG gene को हमने क्या कर दिया, म्यूटेट कर दिया, ठीक है, और वो फीमेल HCG नहीं बना पा रही, फिर भी इम्प्लांटेशन हो गया, और इम्प्लांटेशन के लिए जरूरी क्या था, HCG, ठीक है। तो अब इससे क्या कंक्लूजन निकल रहा है कि may be blastocyst HCG itself बनाता हो, तभी तो जब वुमेन डिफेक्टेड है, HCG बना नहीं सकती और उसमें इम्प्लांटेशन हो गया है, तो इसका मतलब कि ब्लास्टोसिस्ट इटसेल्फ HCG बनाता है। लेकिन अगर किसी वुमेन में भले ही उसका HCG functional है, उसका जीन म्यूटेट नहीं किया गया है, लेकिन उसके यूट्रस में इम्यूनो न्यूट्रलाइज कर दिया गया HCG। अब चाहे वो HCG blastocyst का हो, चाहे वो फीमेल के इटसेल्फ खुद का हो, लेकिन सॉरी एक मिनट, इस क्लास थोड़ा सा वेट करिए, पता नहीं क्या हो गया। हाँ, तो हम लोग क्या बात कर रहे थे, सॉरी। तो क्या हो गया कि भले ही हम क्या किया गया, HCG को अगर हमने यूट्रस में कोई ऐसे प्रोटीन डाल के उसको न्यूट्रलाइज कर दिया, अब वो HCG भले ही ब्लास्टोसिस्ट से आ रहा लेकिन न्यूट्रलाइज तो हो गया, तो इम्प्लांटेशन क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा। तो अब कहने का मतलब यह है कि ब्लास्टोसिस्ट इटसेल्फ HCG बनाता है और इम्प्लांटेशन उसी की वजह से होता है। इसीलिए HCG जो प्रेगनेंसी स्ट्रिप्स होती है उसमें HCG use किया जाएगा तो ऐसे केस में क्या होगा, क्योंकि क्यों कंफर्मेटरी होता है, इसलिए कंफर्मेटरी होता है क्योंकि HCG कौन बना रहा है, ब्लास्टोसिस्ट बना रहा है। अगर ब्लास्टोसिस्ट मतलब जाइगोट अगर बना ही नहीं होगा तो HCG बनेगा ही नहीं। तो HCG को चेक कर लिया जाता है वो जो प्रेगनेंसी स्ट्रिप्स होती हैं, तो उससे क्या पता चल जाता है कि हाँ प्रेगनेंसी मतलब कंसीव कर गया है पर्सन। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सेकंड। अब इस क्वेश्चन में आप लोग को कोई भी डाउट हो तो पूछिए, इस क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो पूछिए। और लोगों को क्लियर है? क्लियर है हम, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन पे। हाँ, यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, for successful fertilization in sea urchin interaction between surface of egg and acrosome protein specifically a 30.5 kilodalton protein called binding is necessary. The following factors could affect these interaction and prevent fertilization. इनमें से कौन सा ऐसा फैक्टर होगा जो कि अफेक्ट करेगा इंटरेक्शन को और प्रिवेंट करेगा फर्टिलाइजेशन को? तो पहला इसमें क्या है, removal of egg jelly from polysaccharide. अब तो इसमें से आपको कोई एक ऐसा फैक्टर बताना है जो कि इंटरेक्शन को अफेक्ट करता है और फर्टिलाइजेशन को प्रिवेंट करता है। तो अगर पॉलीसेकेराइड, एग जेली के पॉलीसेकेराइड को अगर रिमूव भी कर दे तो उससे कोई बहुत वो नहीं होने वाला है, क्योंकि विटलाइन मेम्ब्रेन बहुत इंपॉर्टेंट है। Removal of binding receptor on the egg vitelline membrane. Binding receptor कौन होता है, EBR1, ठीक है। अगर हम EBR1 को रिमूव कर दें विटलाइन मेम्ब्रेन से तो क्या हो जाएगा कि क्या फर्टिलाइजेशन हो जाएगा? नहीं होगा। तो ये फैक्टर हो सकता है अफेक्ट करे। फिर नेक्स्ट क्या है, Removal of binding receptor from the egg jelly. क्या एग जेली पे रिसेप्टर होता है? नहीं। कहाँ पे होता है? विटलाइन मेम्ब्रेन पे होता है, तो ये भी नहीं सही होगा। Removal of binding receptor from a single cluster of the vitelline membrane, कि पहले तो यहाँ पे क्या पूछ रहा है कि removal of binding receptor from a single cluster on the vitelline membrane, कि अगर हम उसका एक सिंगल क्लस्टर हटा दें तो क्या हो जाएगा?
तो बेसिकली हमें पहले तो ध्यान रखना है कि ये जो बिंडिंग रिसेप्टर है वो पाया कहाँ जाता है, विटलाइन मेम्ब्रेन पे पाया जाता है। जब वो रिमूव होगा तो उसी केस में इस पर इफेक्ट पड़ेगा और वो फर्टिलाइजेशन को प्रिवेंट करेगा। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा क्या हो जाएगा कि ये यहाँ पे हो जाएगा removal of binding receptor on the vitelline membrane. अच्छा, वो पुरुषोत्तम आपको इसी में दिक्कत थी। अच्छा, तो अभी ये क्लियर हुआ क्वेश्चन? आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। एग जेली रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या पूछा है कि for successful fertilization in sea urchin interaction between surface of the egg and acrosomal protein. यहाँ पे स्पेसिफाई कर दिया है कि एग और एक्रोसोमल प्रोटीन की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो क्योंकि जब एक्रोसोम रिएक्शन की बात हो रही तो वहां पे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या है, उसमें तो विटलाइन मेम्ब्रेन मोस्ट इंपॉर्टेंट है ना। एग जेली को मान लीजिए एग जेली के पॉलीसेकेराइड को रिमूव भी कर दिया जाए, ठीक है, कि जब फर्टिलाइजेशन सक्सेसफुली हो जाए उसके लिए बिंडिंग रिसेप्टर और विटलाइन मेम्ब्रेन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। एग जेली के कुछ पॉलीसेकेराइड मान लीजिए हमने हटा दिए तो रिसेक्ट बनेगा, रिसेक्ट से इंटरेक्शन हो जाएगा। मतलब बोला एग जेली पॉलीसेकेराइड, मतलब कुछ पॉलीसेकेराइड अगर आप एग जेली के हटा भी देंगे तो क्या होगा, रिसेक्ट से वो आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि देखिए यहाँ पे स्पेसिफाई वे में पूछा गया है और जैसे जैसे हमने आपको पॉलीसेकेराइड में बताया गया था नैम, एनेस्टिल ग्लूकोसामिन, शुगर्स, तो वो प्राइमरी अट्रैक्टिव होते हैं, प्राइमरी अट्रैक्टेंट होते हैं। लेकिन इसके बाद अगर बोलता कि removal of egg jelly protein, resect protein, तब आपका स्पेसिफाई हो जाता है कि रिसेक्ट प्रोटीन अगर हट जाएगी तब तो फिर स्पर्म आ ही नहीं पाएगा sea urchin के केस में। तो यहाँ पे पॉलीसेकेराइड की अगर शुगर और ये सब नहीं भी हैं तो अगर वो नहीं भी मतलब अट्रैक्ट करें तो रिसेक्ट तो है ना अट्रैक्शन के लिए, क्योंकि यहाँ पे प्रोटीन नहीं लिखा गया और रिसेक्ट एक प्रोटीन है, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए यही होता है, क्योंकि देखिए ऐसे नॉर्मली पढ़ने पे क्वेश्चन यही समझ में आ रहा है कि भाई लिखा है रिमूवल ऑफ एग जेली, तो हमारे दिमाग में तुरंत आएगा कि भाई एग जेली में ही तो एक्रोसोम रिएक्शन शुरू हो रही थी, लेकिन आगे इसने लिख दिया कि पॉलीसेकेराइड, एग जेली के पॉलीसेकेराइड अगर हटा दिए जाए तो फिर यहीं पे आपको थोड़ा सा ध्यान देना, क्योंकि देखिए जो शुगर और नैम था, एनेस्टिल ग्लूकोसामीन या शुगर मॉलिक्यूल, उसका हमने आपको बहुत इंपॉर्टेंट रोल नहीं बताया, बस ये बताया कि भाई स्पर्म को अट्रैक्ट करने में करते हैं, लेकिन स्पर्म की मोबिलिटी और स्पर्म का डायरेक्शन कौन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, रिसेक्ट। अगर यहाँ पे होता है कि removal of resect from jelly, तो फिर यहाँ पे आप मतलब कि रिसेक्ट या आप कह सकते हैं कि एग जेली रिसेक्ट को रिलीज नहीं कर रहा है, तो उस केस में तो आपका ये ऑप्शन सही हो जाता है, लेकिन ऐसे देखा जाए तो मेन स्पेसिफाई रूप में यही वाला आंसर सही होगा।
इसके बाद फिर से एक क्वेश्चन उसी से रिलेटेड आया है। Successful fertilization sea urchin demands specific interaction between protein and receptor of sperm and egg. In view of the above, which of the following combination is correct? Binding in acrosome and binding receptor on egg vitelline membrane. मतलब आपको करेक्ट कॉम्बिनेशन बताना है। Binding in acrosome and binding receptor और egg vitelline membrane, binding in egg membrane. अब देखिए, बस इस ये तो बिल्कुल वैसा क्वेश्चन है कि ये तो पहला आपको कि बिंडिंग एक्रोसोम पे पाया जाता है, बिल्कुल सही है, और बिंडिंग रिसेप्टर कौन है? EBR1। EBR1 किसके पास पाया जाता है? विटलाइन मेम्ब्रेन के पास। तो ये तो जरूरी है, तो ये हमारा स्टेटमेंट सही हो सकता है, लेकिन हम लोग आगे भी एलिमिनेट कर देते हैं। बिंडिंग इन एग मेम्ब्रेन, तो पहला तो बिंडिंग एग मेम्ब्रेन पे पाया नहीं जाता, बिंडिंग कहाँ पाया जाता है? एक्रोसोम, मतलब कि स्पर्म पे पाया जाता है, तो ये हमारा वैसे ही रॉन्ग हो गया। Resect on egg jelly and binding on sperm, resect तो देखिए इंटरेक्शन के लिए, लेकिन सक्सेसफुल फर्टिलाइजेशन, भले ही रिसेक्ट कितना भी काम कर रहा हो, स्पर्म पहुंच गया एग के पास, ठीक, लेकिन अगर बिंडिंग और EBR का इंटरेक्शन नहीं होगा तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। तो मोर स्पेसिफाई क्या है? मोर स्पेसिफाई EBR1 और बिंडिंग है। अगर रिसेक्ट की वजह से पहुंच भी गया और EBR1 में मान लीजिए वो नॉन फंक्शनल है या इसका रिसेप्ट बिंडिंग नॉन फंक्शनल है या एक्सपोज नहीं है, तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। तो resect on egg jelly and binding on sperm, तो ये भी नहीं हमारा हो सकता है। अब देखिए है तो इंपॉर्टेंट रिसेक्ट भी, लेकिन फिर भी हमें एक मोस्ट एक्यूरेट आंसर देना है। Proteasome on egg membrane and complex sugar on sperm membrane, तो ये तो कुछ हम लोगों ने ऐसा पढ़ा ही नहीं है, तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा? फर्स्ट हो जाएगा। Binding in acrosome and binding receptor on egg, binding receptor कौन? EBR1 on egg vitelline membrane, बहुत इंपॉर्टेंट है सक्सेसफुल फर्टिलाइजेशन के लिए। और साथ में लिखा है स्पेसिफिक इंटरेक्शन, तो स्पेसिफिक इंटरेक्शन EBR1 और क्योंकि स्पीसीज स्पेसिफिक इंटरेक्शन होता है बिंडिंग और एक्रोसोम का, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग आगे देखिए, यहाँ पे क्या है, fertilization in sea urchin involve interaction of sperm binding with its receptor, ठीक है। फर्टिलाइजेशन sea अर्चिन में होता है तो क्या होता है कि इंटरेक्शन होता है स्पर्म बिंडिंग का इसके रिसेप्टर EBR1 से, जो कि EBR1 क्या है, 350 kilodalton glycoprotein on the egg vitelline membrane. The plot given below shows the status of membrane potential and level of EBR1, sodium ion, potassium ion in a An unfertilized egg, ठीक है। ये देखिए एक ग्राफ बनाया गया है। इस ग्राफ में आप देख सकते हैं कि ये जो ये वाला पोर्शन है, ये वाला पोर्शन क्या शो कर रहा है, ये EBR1 क्या है, ये EBR1 का शो कर रहा है, जैसे कि यहाँ पे ये आप देख सकते हैं ये EBR1 है, ठीक है। इसके बाद दूसरा जो ये ब्लैक कलर का दिख रहा है, जो ब्लैक कलर का है वो सोडियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन दिखा रहा है, तो जो ब्लैक कलर वाला है वो क्या दिखा रहा है, सोडियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन दिखा रहा है। इसके बाद फिर अगर आप पोटेशियम आयन की बात करें तो ये वाला जो पोर्शन है ये पोटेशियम आयन को डिमॉन्स्ट्रेट कर रहा है। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि ये दिखाया गया है कि जब एग मेम्ब्रेन, विटलाइन मेम्ब्रेन क्या है कि -70 मिलीवोल्ट, यानी कि रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल में, यहाँ पे कहीं रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल है -70 मिलीवोल्ट, तो उस समय देखिए ये इस तरह से चल रहा है ग्राफ, ठीक। इसके बाद ये अनफर्टिलाइज एग है, ठीक है, ये अनफर्टिलाइज एग की ये कंडीशन है जिसमें अनफर्टिलाइज एग में ये देखिए EBR1 का कॉन्सेंट्रेशन है, ठीक है, EBR1 इतना है, सोडियम आयन इतना है, ठीक है, और ये पोटेशियम आयन भी इतना है, ठीक। अब इसके बाद बोला गया which of the following graph best represent condition within an egg 1 to 3 second after fertilization. अब ये अनफर्टिलाइज एग की कंडीशन है जिसमें EBR1 का कॉन्सेंट्रेशन ये है, सोडियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन ये है, पोटेशियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन ये है। अब इसके बाद ये बोल रहे हैं कि इसमें से आप बेस्ट बताइए कंडीशन कि किसमें मतलब कि ये इसमें से रिप्रेजेंट करेगा कि जैसे ही 1 to 3 second बीतता है आफ्टर फर्टिलाइजेशन तो क्या कंडीशन हो जाएगी, कि EBR1 का कॉन्सेंट्रेशन क्या होगा, सोडियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन क्या होगा, पोटेशियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन क्या होगा, ठीक। तो अब आप लोग fast block to polyspermy याद करिए, ठीक है। fast block to polyspermy में आप लोग ने क्या क्या देखा था, क्या क्या चीजें बढ़ती हैं, आप लोग को याद होगा क्या क्या चीजें बढ़ती हैं भाई, EB क्या क्या चीजें बढ़ेंगी, सोडियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता है, जैसे ही फर्टिलाइजेशन होता है वैसे ही क्या होता है, सोडियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, अब जैसे सबसे पहले EBR1 कर अगर हम लोग बात करें तो EBR1 तो एक रिसेप्टर है और वो रिसेप्टर ना बढ़ेगा ना घटेगा। तो मान लीजिए चारों में देखिए रिसेप्टर सब में बराबर दिया गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें कम दिया गया तो EBR1 के रिसेप्टर का घटने की तो कोई बात ही नहीं, यहाँ पे घटा हुआ दिखाया गया है। तो रिसेप्टर है, रिसेप्टर का घटना बढ़ना का क्या मतलब है, फर्टिलाइजेशन के बाद भी रिसेप्टर तो वैसे ही रहेगा, तो ये हो गया। तो इसके लिए तो इस वाले ऑप्शन में EBR1 का तो कोई कोरिलेशन बहुत है नहीं। इसके बाद सोडियम आयन की बात करें और fast block to polyspermy, क्योंकि इन्होंने क्या बोला 1 to 3 second after fertilization.
तो सोडियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा। तो यहाँ पे देखिए किसका सोडियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन दिख रहा है, इसका दिख रहा है और इसका दिख रहा है। लेकिन आगे और भी देख लेते हैं चीजें। तो अब इसके बाद ये दोनों ऑप्शन तो हमारे एलिमिनेट हो गए, अब हमें इन दो में कंफ्यूजन है, ठीक है। इन दो में भी क्या कंफ्यूजन है, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी EBR1 का कॉन्सेंट्रेशन घटाया गया है तो ये भी कम हो सकता है। तो अब देखिए यहाँ पे क्या है, सोडियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पे क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। और पोटेशियम आयन की बात करें अगर हम लोग, तो पोटेशियम आयन का कहाँ रोल था, पोटेशियम आयन का कहीं रोल था? तो पोटेशियम आयन का तो कोई रोल ही, जैसे यहाँ पे जो कॉन्सेंट्रेशन अनफर्टिलाइज एग में है वही कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पे भी है, तो इसलिए हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, थर्ड, ठीक है। तो ये बहुत देखिए ग्राफ है, ग्राफ देख के आप लोग क्वेश्चन छोड़ देते हैं, लेकिन बहुत कभी कभी ग्राफ वाले क्वेश्चन इतने इजी होते हैं, बस सिर्फ आपको समझना होता है। तो देखिए यहाँ पे एक ग्राफ से एक एग की कंडीशन को रिप्रेजेंट किया गया है कि उसमें EBR1 का कॉन्सेंट्रेशन क्या है, सोडियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन क्या है, पोटेशियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन क्या है, अनफर्टिलाइज, ठीक है। और इसके बाद जैसे ही slow block to fast block to polyspermy होगी फर्टिलाइजेशन के बाद, तो वैसे ही क्या होगा, EBR1 as it is रहेगा, सोडियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाएगा। और यहाँ पे दूसरी चीज, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जैसे ये अनफर्टिलाइज एग था, अब ये अनफर्टिलाइज एग यहाँ पे था, स्पर्म ऐड किया गया तो ये देखिए -70 +20, ये +20 तक ग्राफ गया, ठीक है। यहाँ पे देखिए इस वाले में देखिए ये इस तरह से कुछ पहले डाउन हो रहा है, तो डाउन तो कहीं होता ही नहीं है, जैसे ही सोडियम आयन एंट्री करेगा तो प्लस की तरफ मूव करेगा, यहाँ पे और हाइपर पोलराइजेशन दिखाया गया और नेगेटिविटी की तरफ गया है, तो ये भी नहीं हो सकता है ग्राफ में। ये ग्राफ हो सकता था लेकिन इसमें सोडियम आयन कम हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप एकदम तीनों चीजें समझ लीजिए, ग्राफ समझिए, EBR1 का कॉन्सेंट्रेशन समझिए, सोडियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन समझिए। ग्राफ की बात करें तो ग्राफ अभी ये रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल में है, जैसे ही इसमें सोडियम आयन जाएगा तो पॉजिटिव की तरफ शिफ्ट होगा +20 तक, तो यहाँ पे देखिए +20 मिली वोल्ट तक शिफ्ट हुआ है, इसमें भी हुआ है। लेकिन अगर आप सोडियम आयन की बात करें तो यहाँ पे सोडियम आयन घट गया है, यहाँ पे सोडियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा है, तो सोडियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा, तो इसलिए हमारा ये सही हो गया। इसके बाद फिर अगर हम लोग इसकी पोटेशियम आयन की बात करें तो पोटेशियम आयन पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है, है ना। जब हम आपको वो fast block to polyspermy बता भी रहे थे तो हमने बताया था कि वेरी लो लेवल में पोटेशियम आयन मतलब बाहर जाते हैं और सोडियम आयन अंदर आते हैं, तो उससे बहुत ज़्यादा कुछ इफेक्ट पड़ेगा नहीं, ठीक। मेन जब fast block to polyspermy की बात करते हैं तो यही फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं कि एक तो +20 तक उसका मिली वोल्ट तक ये जाता है मेम्ब्रेन पोटेंशियल, और दूसरा सोडियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन। ये क्लियर हुआ क्वेश्चन? ये क्वेश्चन क्लियर हुआ?
हाँ पुरुषोत्तम, ग्राफ के क्वेश्चन बहुत इजी होते हैं, बस आप थोड़ा सा प्रैक्टिस में रहिए, समझना मतलब आप समझ लेंगे एक बार तो आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, human sperm are allowed to fertilize ova having non functional ovastatin, ठीक है। The following possibilities may be significance in the fusion of these gamete. Question समझ में आया था आप लोगों को? क्वेश्चन समझ में आया था? कर लिया था सबने? बाकी लोगों ने? देखिए ह्यूमन का स्पर्म फर्टिलाइजेशन के लिए अगर अलाउ किया जाता है और उसके पास है नॉन फंक्शनल ओवास्टेसिन, ठीक है, नॉन फंक्शनल ओवास्टेसिन है, ठीक है। The following possibility may be significance in fusion of these gamete. इसमें से कौन सी ऐसी मतलब चीजें हैं जो कि सिग्निफिकेंटली फ्यूजन को पॉसिबल कराएंगी? तो अब जैसे कि पहले तो ओवास्टेसिन के बारे में हमने आपको बताया था कि ये कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स में प्रोटीएस का काम करता है और ये क्या करता है, ZP2 को क्लीव कर देता है, ये ZP2 को क्लीव कर देता है। जब ZP2 cleave हो जाएगा, मतलब कि जो ये पिंक वाले बॉल हैं अगर ये ग्लाइकोप्रोटीन्स क्लीव हो जाएंगे तो जो ZP3 हैं ये फ्यूज कर जाएंगे, क्योंकि ये जब क्लीव हो गया तो ये फ्यूज करेंगे। जब ये फ्यूज करते हैं तो जो इसके ऊपर रिसेप्टर एनेस्टिल ग्लूकोसामिन पाए जाते हैं ये भी क्या हो जाएंगे, ये भी हो जाएंगे फ्यूज, और फिर स्पर्म इसको रिकॉग्नाइज नहीं कर पाएगा और polyspermy रुक जाएगी, ठीक है, polyspermy नहीं होगी। ये ओवास्टेसिन का काम था। अब यहाँ पे क्या कह दिया गया है कि नॉन फंक्शनल ओवास्टेसिन, मतलब ओवास्टेसिन तो अपना काम कर नहीं पा रहा है, ठीक है। ओवास्टेसिन का काम क्या था कि जब एक बार स्पर्म, मान लीजिए कोई एक फर्स्ट स्पर्म फर्टिलाइज कर लिया, ओवास्टेसिन ने क्या किया, ZP2 को क्लीव कर दिया, ZP2 cleave हुआ तो ZP3 fuse हो गए, ZP3 fuse हो गए तो अब क्या होगा कि सेकेंड स्पर्म बाइंड नहीं कर पाएगा। तो मतलब ओवास्टेसिन का मेन इंपॉर्टेंट रोल कहाँ पे था कि polyspermy को रोकना। अब इसके बाद हो क्या गया कि sperm will not fertilize ova, ठीक है। क्या अगर ओवास्टेसिन नॉन फंक्शनल है, काम नहीं कर रहा, तो क्या स्पर्म फर्टिलाइज नहीं कर पाएगा? स्पर्म तो फर्टिलाइजेशन कर ही लेगा, क्योंकि ओवास्टेसिन के नॉन फंक्शनल होने से कोई मतलब नहीं है। ओवास्टेसिन का काम क्या था? ओवास्टेसिन का काम है कि आगे चल के, क्योंकि अगर ये फंक्शनल होता तो ये क्या करता, ZP2 को क्लीव करा देता, ZP2 जब क्लीव होता तो ZP3 fuse हो जाते, उसके उस पर पाए जाने वाले ZP3 पे पाए जाने वाले रिसेप्टर भी क्या हो जाते, वो रिसेप्टर्स भी एक मिनट कलर ले लेते हैं, हाँ, जो ZP3 पे रिसेप्टर पाए जाते हैं वो भी फ्यूज हो जाते, तो वो स्पर्म को रिकॉग्नाइज नहीं कर पाते। तो अब इसमें the sperm will not fertilize, तो नॉट तो फर्टिलाइज होगा नहीं, फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, ठीक है, अगर ओवास्टेसिन नॉन फंक्शनल है, ठीक। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्या है, the sperm will bind and penetrate zona pellucida but will not able to fuse ovum membrane। ये भी कोई बात नहीं, क्योंकि ओवास्टेसिन का तो कॉर्टिकल ग्रेन्यूल से रिलीज होते हैं, यहाँ पे कोई रोल ही नहीं है कि अगर नॉन फंक्शनल ओवास्टेसिन है तो स्पर्म बाइंड करेगा, पेनेट्रेट करेगा zona pellucida में, लेकिन जो एग मेम्ब्रेन है वहां पे फ्यूज नहीं कर पाएगा, तो ये भी बात नहीं सही है। ZP2 will not be clipped by cortical granule proteases, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्या है कि जो ZP2 है will not be clipped by cortical granule proteases। तो अब जैसे जो सपोज की ये क्या बोलते हैं जो ओवास्टेसिन है, तो ओवास्टेसिन की वजह से क्या होगा कि ये इनकी क्लिपिंग नहीं हो पाएगी ZP2 की, और इससे क्या होगा कि ये वाला ऑप्शन हमारा क्या हो गया कि ये सही हो जाएगा, ZP2 will not be clipped by cortical granule proteases, क्योंकि बेसिकली ओवास्टेसिन का काम क्या था, डिग्रेड करना, और ओवास्टेसिन क्या है, नॉन फंक्शनल है, तो ZP2 clipped मतलब कि एक तरीके से आप इसको ये मान लीजिए क्लीव होना या कट जाना या जो भी चॉप्ड होना, तो ZP2 नहीं क्लिप्ड बाय हो पाएगा कॉर्टिकल ग्रेन्यूल प्रोटीएस से। कॉर्टिकल ग्रेन्यूल प्रोटीएस क्या है, मान लीजिए ओवास्टेसिन है, ठीक है। अब ओवास्टेसिन तो नॉन फंक्शनल है, जब नॉन फंक्शनल है तो ZP2 को डिग्रेड कर ही नहीं पाएगा, तो यही बात यहाँ पे लिखी है, ZP2 will not be clipped by cortical granule protease। तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है कि जब नॉन फंक्शनल ओवास्टेसिन है तो ZP2 cleave नहीं हो पाएगा, ठीक है, कॉर्टिकल ग्रेन्यूल प्रोटीएस से, ठीक। फिर इसके बाद नेक्स्ट है the CD9 protein of egg membrane microvilli will not able to interact with sperm membrane protein in absence of ovastatin. अब ऐसा हमने ओवास्टेसिन का आपको CD9 जब हम इज्यूमो और जूनो बता रहे तो वहां पर हमने बताया था कि CD9 ये पाया जाता है, क्या कहते हैं, आप जब इम्यूनोलॉजी जैसे पढ़ते होंगे तो वहाँ पे CD4 CD9 ये सब पढ़ते हैं, तो ये क्या करता है कि एग मेम्ब्रेन पे के माइक्रोविलाई पे पाया जाता है, तो लेकिन इसका ओवास्टेसिन से कोई इंटरेक्शन नहीं है, इसका ओवास्टेसिन से, क्योंकि ये इसका इन्वॉल्वमेंट तो कॉर्टिकल ग्रेन्यूल रिएक्शंस में है, ठीक है, प्रोटीएस का काम करता है। फिर इसके बाद अगर ओवास्टेसिन नॉन फंक्शनल है तो polyspermy क्या हो जाएगी, हो जाएगी भाई, ZP2 cleave ही नहीं हो पा रहे हैं, जब ZP2 cleave नहीं हो पा रहे हैं तो ZP3 एज it is अपना स्ट्रक्चर मेंटेन किए हुए हैं, तो एक स्पर्म बाइंड करेगा, दो स्पर्म बाइंड करेगा और सारे फ्यूज करते जाएंगे, क्योंकि कॉर्टिकल ग्रेन्यूल रिएक्शन के थ्रू ZP3 पे जो रिसेप्टर्स हैं वो एज it is maintain है, तो स्पर्म आके फ्यूज करेगा, तो polyspermy क्या हो जाएगी, हो जाएगी। ठीक है, तो इनमें से आपको वही बताना था कि क्या आउटकम होगा इस एक्सपेरिमेंट का। तो इसके अकॉर्डिंग क्या होगा, polyspermy हो जाएगी और ZP2 भी मतलब क्लिप्ड ऑफ या मतलब उनको क्लीव नहीं किया जा पाया जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन हो जाएगा C and E। ठीक है, ये सबको समझ में आया? हाँ, ये जो CD होता है क्लस्टर ऑफ डिफरेंशिएशन, सबको समझ में आया। अब इसके बाद हम लोग नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हुए which one of the following assure prevention of polyspermy in egg, कौन एश्योर कराता है? तो आपको पता है जो slow block to polyspermy है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं कॉर्टिकल रिएक्शन या लेट ब्लॉक टू polyspermy, वही एश्योर कराता है कि अब polyspermy नहीं होगी। फास्ट ब्लॉक में एश्योरेंस नहीं है, लेकिन slow block to polyspermy या लेट ब्लॉक टू polyspermy या कॉर्टिकल ग्रेन्यूल रिएक्शन ये एश्योर कराते हैं कि अब polyspermy नहीं होगी। तो हमारा ऑप्शन ये सही हो जाएगा, कॉर्टिकल रिएक्शन। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, in sea urchin successful fertilization can be ensured only after species specific interaction between sperm protein and their receptor on egg vitelline envelope. Which one of the following, ये शायद हो चुका है क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हो चुका है या कुछ डिफरेंस है क्वेश्चन में। अच्छा, in sea urchin successful fertilization can be ensured only after specific interaction between sperm protein and their receptor on egg vitelline envelope. <clears throat> Which of the following will ensure proper fertilization of sea urchin egg? अब देखिए ये <clears throat> CSIR 19 जो आसाम में हुआ था, दो एग्जाम हुए थे, आसाम के लिए अलग हुआ था, उस एग्जाम में ये पूछा गया। और देखिए कितने सारे sea urchin के ऐसे क्वेश्चन है कि हम भी कंफ्यूज हो जा रहे हैं कि ये क्वेश्चन हो चुका है, जबकि ये क्वेश्चन अभी हुआ नहीं है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट क्या लिखा है कि expression of EBR1, a putative binding receptor on the surface of acrosomal membrane। अब देखिए पहले पूछा गया है कि एक EBR1 एक क्या है, बिंडिंग रिसेप्टर है on the surface of acrosomal membrane.
ठीक है, क्वेश्चन को ध्यान, मतलब ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए। एक्सप्रेशन ऑफ EBR1, EBR1 का एक्सप्रेशन जो कि बिंडिंग का रिसेप्टर है, ये भी ठीक बात है। On the surface of acrosomal membrane, तो क्या एक्रोसोम मेम्ब्रेन पे ये पाया जाता है? नहीं, EBR1 पाया जाता है विटलाइन मेम्ब्रेन पे, तो हमारा ये ऑप्शन क्या हो जाएगा? रॉन्ग। ठीक है, इसके बाद next, expression of binding just below the egg jelly, पहला option wrong. Expression of binding just below the egg jelly, egg jelly पे पाया जाता है? नहीं, एक्रोसोम पर पाया जाता है, गलत हो गया। Expression of EBR1 on egg vitelline membrane, ये हमारा सही हो गया। ठीक है, expression of binding molecule on the egg vitelline membrane, तो बिंडिंग मॉलिक्यूल कहाँ पाए जाते हैं? एक्रोसोम पे पाए जाते हैं, स्पर्म पे पाए जाते हैं, तो ये भी हमारा रॉन्ग हो गया। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन क्या सही हो जाएगा? Expression of EBR1 on the egg vitelline envelope. ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। ये क्वेश्चन किसको किसको समझ में आया था? देखिए टोटली एक्सपेरिमेंटल बेस्ड क्वेश्चन है और इसमें अगर आपके पास मान लीजिए आपको फर्टिलाइजेशन का कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, तो भी अगर आपका एनालिटिकल और थोड़ा सा प्रैक्टिकल अप्रोच है तो भी आप क्वेश्चन को कर सकते थे। ठीक है, कितने लोगों का ये क्वेश्चन सही है? कितने लोगों ने ये वाला क्वेश्चन किया था? चलिए हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। During the fertilization in mammal protein Izumo and Zuno, हमने आपको जब हम फर्टिलाइजेशन बता रहे थे तो हमने बताया था कि स्पर्म के पास क्या पाया जाता है, इजुमो, और एग मेम्ब्रेन के पास पाया जाता है जूनो। दोनों इंटरेक्ट करते हैं, are required for recognition of sperm and egg. Sperm और एग के रिकॉग्निशन के लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। Izumo and Zuno are found specifically in sperm और egg respectively. Which one of the following in vivo experiment will demonstrate that Izumo and Zuno interact with each other? मतलब बेसिकली सब भूल जाइए कि स्पर्म पे पाया जाता है, एग पे पाया जाता है। इनका मेन क्वेश्चन का मतलब ये है कि आपको ये बताना है कि दो चीजें हैं, एक जूनो है एक जूनो है, वो दोनों इंटरेक्ट करते हैं। इसी चीज को प्रूफ करना है। आपको क्या प्रूफ करना है? आपको ये प्रूफ करना है कि जूनो और जूनो एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं। तो कौन सा ऐसा एक्सपेरिमेंट इनमें से किया जाए कि ये चीज प्रूफ हो सकती है।
अब जैसे कि if sperm from a male mouse where Izumo has been out is used to fertilize egg from a normal female and no fertilization occur। जैसे कहने का मतलब ये है कि ये कह रहे हैं कि मान लीजिए कि कोई हमने स्पर्म मेल माउस से लिया और इजुमो को हमने उससे निकाल लिया, इजुमो को, सिर्फ इजुमो को निकाला और निकालने के बाद उसको फर्टिलाइज कराया एग से नॉर्मल, मान लीजिए उसके पास भी क्या था, ये जूनो था, तो फर्टिलाइजेशन नहीं होता है। तो ये एक्सपेरिमेंट ये प्रूफ नहीं कर सकता फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, ये तो बात चलिए ठीक है, फर्टिलाइजेशन नहीं होगा क्योंकि प्रॉपर इंटरेक्शन नहीं हुआ, लेकिन कि इजुमो का इंटरेक्शन जूनो से नहीं हुआ, तो इजुमो को जब आपने डाला है और वहां पे ऑलरेडी जो फीमेल नॉर्मल है तो उसमें जूनो होगा, तो इंटरेक्शन शो होना चाहिए था, लेकिन फर्टिलाइजेशन नहीं होता है, तो इस बात से ये नहीं मतलब तय किया जा सकता है कि इजुमो और जूनो का इंटरेक्शन हो रहा है। समझ रहे बात को, क्योंकि या इससे फर्टिलाइजेशन नहीं होने के तो बहुत सारे रीजन हो सकते हैं। और जब हमने जूनो और इजुनो दोनों ही डाला है तो यहाँ पे कोई फर्टिलाइजेशन नहीं हो रहा है, तो ये इससे कंफर्म नहीं है कि इजुमो और जूनो का कोई इंटरेक्शन है, इस एक्सपेरिमेंट से तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता है। Whole mount immunostaining for Izumo और Zuno shows its presence on the sperm और एग रिस्पेक्टिवली। अगर हम इम्यूनोस्टेनिंग टेक्निक होती है, इम्यूनोस्टेनिंग में आप पर्टिकुलर जो एंटीबॉडीज होती हैं उनसे लिंक करके इम्यूनोस्टेन किया जाता है, वो पूरा एक प्रोसेस होता है। अब ये उसको आप उस प्रोसेस को दिमाग से हटाइए, ये सोचिए कि अगर हमने दोनों होल स्टेन कर दिया इजुमो और जूनो को, और ये दोनों का प्रेजेंस और एग और स्पर्म पे दिख रहा है, तो दिखने से क्या इंटरेक्शन शो हो जाएगा? अगर हमने इम्यूनोस्टेनिंग कर दी जूनो और इजुमो और जूनो की, तो क्या उस दोनों और दोनों दिख रहे हैं कि भाई जूनो भी है जूनो भी है, दिखने से क्या हम पता कर सकते हैं कि उनका इंटरेक्शन है? नहीं, तो ये एक्सपेरिमेंट भी हमारा नहीं काम करेगा। इसके बाद if CFP है ना, CFP क्या होता है कि फ्लोरेसेंट प्रोटीन होती है, ये साइन जैसे ब्लू कलर को कहते हैं, cyan fluorescent protein fused in Izumo, मतलब कि सपोज कि ये स्पर्म है और स्पर्म के पास ये इजुमो है, ठीक है, इजुमो को हमने क्या कर दिया, CFP से फ्लोरेस कर दिया। ये एग है और एग के पास है ये जूनो, इसको हमने क्या कर दिया, YFP yellow fluorescent protein से हमने इसको क्या कर दिया कि लिंक कर दिया और फ्रेट कराया। अब हम लोग सेल बायोलॉजी में फ्रेट पढ़ेंगे। तो फ्रेट में क्या होता है कि फ्लोरेसेंस रेजोनेंस मतलब कि हम लोग इमिशन देखते हैं, एनर्जी ट्रांसफर लेवल देखते हैं, तो इसमें क्या होता है कि बेसिकली जैसे यहाँ पे एक छोटा सा एग्जांपल है कि एक ये मान लीजिए मॉलिक्यूल है, इस पर CFP है और एक दूसरा मॉलिक्यूल है इस पर YFP, मतलब दोनों फ्लोरेसेंट प्रोटीन लिंक्ड हैं। और फ्रेट जब कराया जाएगा तो एक मॉलिक्यूल लाइट को देगा और दूसरा मॉलिक्यूल एक डोनर की तरह काम करता है, एक एक्सेप्टर की तरह काम करता है, और ये मॉलिक्यूल का इंटरेक्शन मतलब इस तरह से पता किया जा सकता है। अगर उनका इंटरेक्शन होगा तो एक इसको देगा लाइट, जब इंटरेक्शन नहीं हो रहा है तो देखिए लाइट इमिट कहाँ हो रही है, लेकिन जब इंटरेक्शन होगा तो ये इससे जाके ये शो करेगा। तो ये फ्रेट टेक्निक होती है। तो ये मॉलिक्यूल का इंटरेक्शन है, ठीक है। अब इस मॉलिक्यूल के मतलब कि स्पर्म और एग का, सपोज अब हम एक एग्जांपल लेते हैं कि मान लीजिए कि ये स्पर्म है और ये एग है, ठीक है, ये एग है और ये स्पर्म है, ठीक। अब ये मॉलिक्यूल इससे इंटरेक्शन शो कर रहा है और इसके ऊपर ये फ्लोरेसेंट लगा दिया गया है। अब भले ही ये जूनो और इजुमो पे लगाया गया हो, लेकिन इससे ये बात तो नहीं हो रही कि ये जो दोनों, सपोज कि मान लीजिए कि ये इजुमो है और ये जूनो है, ठीक है, तो अब ये मॉलिक्यूल जिस तरह से इनका मान लीजिए सपोज फर्टिलाइजेशन हो रहा है, तो इससे ये बात तो क्लियर नहीं हो रही कि ये इजुमो और जूनो का इंटरेक्शन हो रहा है, ये तो क्लियर नहीं हो रहा है। हो सकता है फर्टिलाइजेशन के लिए कोई दूसरे मतलब कि रिसेप्टर्स हों, वो इंटरेक्शन कर रहे हों। देखिए पूरा एक्सपेरिमेंटल है, इस तरह से आप चीज़ों को समझिए। इससे भी ये क्लियर नहीं हो रहा है कि इजुमो और जूनो का इंटरेक्शन हो रहा है इस एक्सपेरिमेंट से भी, तो कैसे होगा। अब इसके बाद फिर next, the two independent kidney cell line are developed, one expressing Izumo and other Zuno. Two independent kidney cell line को लिया गया। अब किडनी सेल लाइन है, अब देखिए यहाँ पे ना तो स्पर्म है ना एग है, किडनी सेल लाइन को डेवलप किया गया, एक पर इजुमो को एक्सप्रेस कराया गया, दूसरे पर जूनो को एक्सप्रेस कराया गया, दोनों सेल को मिक्स किया गया और दोनों सेल अगर एग्रीगेट हो जाते हैं तो इसका मतलब क्या है कि ये जूमो और जूनो का इंटरेक्शन होता है, ठीक है। इस एक्सपेरिमेंट से हम लोग पता कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे ना तो एग है ना तो स्पर्म है कोई इसको, क्योंकि एग और स्पर्म के इंटरेक्शन के तो बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन हमें ये प्रूफ करना है कि इजुमो और जूनो का इंटरेक्शन होता है। तो इसके इंटरेक्शन के लिए हम लोग अगर एक अलग टाइप के सेल्स में, और वो दोनों ही सेल एक ही टाइप के हैं, kidney, two independent kidney cell line, मतलब कि किडनी ही सेल लाइन को लिया गया, ऐसा भी नहीं कि कोई दूसरे सेल लाइन को लिया गया तो अलग अलग में भी कोई इंटरेक्शन हो सकता था। दो किडनी के सेल लाइन लिए गए और एक पे इजुमो को एक्सप्रेस कराया गया और एक पर जूनो को एक्सप्रेस कराया गया। तो क्या हुआ कि अगर उनका इंटरेक्शन हो जाता है तो हम ये प्रूफ हो जाएगा कि इजुमो और जूनो का इंटरेक्शन होता है। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, फोर्थ। अब ये आप लोग को समझ में आया, ये जितना हमने एक्सप्लेन किया आपको समझ में आया?
समझ में आ गया? ठीक है। इसके बाद अगर हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, in echinoderm sperm direction is provided by, आपको पता है स्पर्म का डायरेक्शन और मोटिलिटी कौन प्रोवाइड करता है, मतलब मोबिलिटी रिसेक्ट करता है, नैनोमोल में रेंज होता है, स्पर्म का एक्टिवेशन करता है, साइक्लिक जीएमपी बढ़ता है, ट्रांजिएंट कैल्शियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा और इस तरह से स्पर्म में एसिमेट्रिकल बीटिंग या बम्पिंग मूवमेंट शो होता है और जिसकी वजह से जो स्पर्म होता है वो अपना डायरेक्शन और मोटिलिटी को चेंज कर देता है और इस तरह से हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, resect. Several marine organism release their gamete into environment where sperm attraction and subsequent event lead to successful fertilization. With reference to sea urchin, which one of the following statement is not true? बताइए और लोग बताएं कि several marine organisms release their gamete into environment where sperm attraction and subsequent event lead to successful fertilization. With reference to sea urchin, which one of the following statement is not true? ठीक है, बस ये चीज़ आप ध्यान रखिए कि कौन सा इसमें से स्टेटमेंट सही है नहीं है। Addition of resect into a drop of sea water containing sperm specifically attract the sperm. ठीक है, स्पर्म को अट्रैक्ट करेगा अगर हम भाई रिसेक्ट का ड्रॉप ऑफ डाल दें, मतलब थोड़ा सा ओशन है और ओशन में हमने एक ड्रॉप रिसेक्ट का डाल दिया और स्पर्म है तो वो अट्रैक्ट करेगा। तो मतलब कि एग जेली जहां भी रिसेक्ट होगा वो स्पर्म को अट्रैक्ट करेगा, तो ये सही हो सकता है क्योंकि रिसेक्ट तो वो ये नहीं देख रहा है कि एग से रिलीज हो रहा है किससे, रिसेक्ट को वो रिकॉग्नाइज कर रहा है। अगर रिसेक्ट हम ऐड करेंगे तो स्पर्म को अट्रैक्ट करेगा। तो अब हमें बताना है not true, तो ये तो ट्रू हो सकता है हमारा ऑप्शन। ठीक है, तो ट्रू हो गया। IP3 is formed initially at the site of sperm entry and release the sequestered calcium ion, तो ये भी हमारा ट्रू है कि किस तरह से IP3 जब रिलीज होता है स्पर्म की बाइंडिंग के बाद तो फिर कैल्शियम आयन कहाँ से, ER से रिलीज होता है, देखिए यहाँ पे ER से रिलीज होता है और इसके बाद फिर क्या हो जाता है कि इसके बाद ये कैल्शियम आयन बाहर आ जाते हैं। ठीक है, जो अंदर ये यहाँ पे सीक्वेस्टर्ड कैल्शियम आयन थे वो बाहर आ जाते हैं, तो ये वाला भी हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा।
Calcium ion prevent docking of cortical granules of egg to the cell membrane. Calcium ion तो जो कॉर्टिकल ग्रेन्यूल रिएक्शन है उनके लिए क्या है, इनिशिएटर का काम करता है। तो और यहाँ पे उल्टा ही लिखा हुआ है कि कैल्शियम आयन क्या कर रहा है कि कैल्शियम आयन प्रिवेंट कर रहा है, बिल्कुल ऐसा बिल्कुल नहीं है, कैल्शियम आयन इन्हांस करता है कॉर्टिकल ग्रेन्यूल रिएक्शन को। तो हमारा जो not true है तो इसलिए हमारा ऑप्शन 3 हो जाएगा। Inhibitors that specifically block the phospholipase C can be circumvented micro injecting IP3 into egg. अगर हम लोग मान लीजिए कि ये फॉस्फोलाइपेज C है और इसको क्या कर दिया जाए कि ये किसी भी तरीके से क्या हो जाए, ब्लॉक कर दिया जाए, ठीक है। IP3 को क्या कर दिया गया, IP3 को ब्लॉक कर दिया गया। अब IP3 block हो गया। अब IP3 block है तो क्या ये सब होगा, IP3 sorry phospholipase C block है तो IP3 release होगा नहीं, और IP3 जब रिलीज नहीं होगा तो ये भी नहीं, कैल्शियम आयन चैनल जो है ER पे वो भी नहीं खुलेगा, कैल्शियम आयन भी बाहर नहीं निकलेंगे। लेकिन भले ही ये ब्लॉक है और अगर हम किसी भी आर्टिफिशियल कंडीशन के थ्रू IP3 को हम इंजेक्ट करा दें तो उस केस में ये कैल्शियम आयन रिलीज हो जाएगा, तो उस कंडीशन को ओवरकम किया जा सकता है। तो ये बात यहाँ पे यही कही गई, inhibitors that specifically block the phospholipase C can be circumvented micro injecting IP3 into egg. अगर हम IP3 को वो कर दें तो ये उस प्रॉब्लम को ओवरकम किया जा सकता है। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो और हमें बताना है गलत ऑप्शन, तो गलत ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ये 3 वाला, ठीक है, कौन सा, थर्ड ऑप्शन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the cortical reaction and why it is important. Cortical reaction क्या होती है और किस लिए ये इंपॉर्टेंट होती है, ये भी क्वेश्चन आपने कर लिया होगा। तो पहला क्या है, the cortical reaction is the release of cortical granules after sperm entry which convert vitelline membrane into the fertilization membrane which block the polyspermy, ठीक है। फिर इसके बाद सेकंड ऑप्शन क्या है, the cortical reaction. आप लोग बताइए इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा।
ठीक है, तो आप लोगों ने पहला लगाया है the cortical reaction is release of cortical granules after sperm entry which convert vitelline membrane into fertilization membrane which block the polyspermy. फिर सेकंड ऑप्शन क्या है, the cortical reaction is entry of calcium ion, entry of calcium ion into egg which initiate development. Entry के इनिशिएटर होता है, वहां पे कॉर्टिकल ग्रेन्यूल रिएक्शन से पहले ही कैल्शियम आयन का काम शुरू हो जाता है। ठीक, तो ये इस तरह से यहाँ पे इसको नहीं, ऑप्शन को सही मानेंगे। तो cortical reaction is exocytosis of cortical granules during the egg maturation. तो एग मैचुरेशन के टाइम नहीं, फर्टिलाइजेशन के टाइम होता है। Which contain component of zona pellucida, तो ये भी बिल्कुल रॉन्ग है। zona pellucida तो आउटर मेम्ब्रेन, कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स तो इनसाइड साइटोप्लाज्म में पाए जाते हैं। तो cortical reaction is the depolarization of plasma membrane, तो यहाँ पे ये fast block to polyspermy की बात करने लगे, तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, हमारा ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा। If calcium is injected into an unfertilized seed, if calcium is injected into an unfertilized sea urchin egg, what would happen? अगर हम लोग क्या करें कि कैल्शियम को इंजेक्ट कर दें किसमें, अनफर्टिलाइज एग में, तो क्या हो जाएगा बताइए। जब कैल्शियम आयन एग में वो हो जाता है तो मतलब इंसर्ट कर दिया जाएगा, तो ऐसे केस में क्या होगा? स्लो ब्लॉक polyspermy, क्योंकि कैल्शियम आयन इनिशिएटर होता है स्लो ब्लॉक polyspermy का, कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स की एक्सोसाइटोसिस होने लगेगी। तो ऐसे केस में क्या होगा कि कैल्शियम आयन, और देखिए और ऑप्शन देखिए बिल्कुल ही एब्सर्ड ऑप्शन है, कैपेसाइटेशन, कैपेसाइटेशन का तो कोई मतलब नहीं है। The sperm will undergo acrosome reaction, the egg will become fertilize without sperm, है ना। तो ये सब कोई बात नहीं होगी। क्या हो जाएगा कि यहाँ पे स्लो ब्लॉक टू polyspermy जो आपको दिख रही है इसका क्या हो जाएगा, इंड्यूस हो जाएगी। ठीक है, तो ये थे क्वेश्चन। इसी के साथ हम लोग इस वाले पोर्शन को ख़त्म करते हैं।